आज हमारे यहाँ पर मंच का संचालन कर रहे दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री, हमारे दिल्ली के वरिष्ठ नेता राजकुमार चौहान जी, पूर्व प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष अरविंदर सिंह लवली जी, हारून यूसुफ जी, हमारे पूर्व सांसद महाबल मिश्रा जी, रमेश जी, सज्जन कुमार जी, हमारे बहुत सारे जिला अध्यक्ष और AICC secretaries यहाँ पे मौजूद हैं, तरुण कुमार जी, स्वराज जीवन वाल्मीकि जी, डॉक्टर SP Singh ji, AICC secretary Naseeb Singh ji, Surendra ji, Jaikishan ji, doctor SP Singh हमारे AICC SC department के जनरल सेक्रेटरी हैं, जिन्होंने बड़े विस्तार से इस एक्ट को कैसे डाइल्यूट किया गया है प्रदेश में आकर के समझाया। चरण सिंह कंडेरा जी यहाँ पे मौजूद और बहुत सारे हमारे दिल्ली के Congress के नेता, हमारे दलित समाज के Congress के नेता, सभी लोग यहाँ पे मौजूद हैं। आज दिल्ली Congress सेक्रेटरी जय कुमार, अशोक तंवर जी भी हमारे बीच में हैं, मैं माफी चाहता हूं। बृजलाल कावरी जी वाइस प्रेसिडेंट, अब अरविंदर सिंह लवली जी भी जो अभी Congress में शामिल हुए हैं, शिवराम जी, शिवराम तो ऑर्गेनाइजर है इसलिए सबसे लास्ट में शिवराम जी हमारे दिल्ली SC department के अध्यक्ष और यहाँ पे तमाम हमारे साथीगण, दिगान साहब, वीर सिंह दिगान जी हमारे वरिष्ठ नेता यहाँ पे मौजूद हैं, राजेश चौहान जी और यहाँ पर उपस्थित बहुत सारे हमारे साथी मौजूद हैं। आज सबसे पहले तो मैं पुनिया जी का और नितिन राउत जी का धन्यवाद करना चाहता हूं। आपने बहुत विस्तार से किस प्रकार से दलित हितों के ऊपर प्रहार हो रहा है उसकी जानकारी आज यहां पर दिया। मैं आप लोगों को, सभी तमाम साथियों को केवल एक बात कहना चाहता हूं कि दलितों के सम्मान में जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी जी ने 1989 के अंदर जो कानून बनाया था, जिस कानून को Narendra Modi सरकार खत्म करने की कोशिश कर रही है, जिसकी रक्षा के लिए राहुल गांधी जी ने कमर कस के पार्लियामेंट के अंदर और अलग अलग जगहों के ऊपर हिंदुस्तान के अंदर कमर कस करके उसको दलितों के सम्मान की लड़ाई लड़ने का ठाना है। दिल्ली Congress आज से शुरुआत करके दिल्ली के एक एक कोने के अंदर जाकर के इस सम्मान की रक्षा करेगी। आज आगे आने वाले समय में आगे आने वाले समय में हम लोग तैयारी कर रहे हैं। दिल्ली में 25 जगहों के ऊपर हम लोग आगे आने वाले एक हफ्ते से 10 दिन के अंदर अंदर हम लोग बड़ी पब्लिक मीटिंग करके लोगों के बीच में जाकर के बताएंगे कि किस प्रकार से Dalito की हितों को खत्म किया जा रहा है, उनके सम्मान को खत्म किया जा रहा है। आज हम सब लोग यहाँ पे Congress के साथी यहाँ पे मौजूद हैं। मैं आप लोगों से केवल एक बात कहना चाहता हूं, आज वो DALIT समाज जिसने हमेशा से Congress का दामन थामा है, वो DALIT समाज Congress के ऊपर, Congress के कार्यकर्ताओं को और Congress के नेताओं को बड़ी आशा भरी नजरों से देख रहा है और हम लोगों को आज के समय पे उनके साथ में खड़े होकर के राजीव गांधी जी के इस कानून की रक्षा के लिए आज हमारे को सड़क के ऊपर उतर करके लड़ना होगा। इसमें किसी भी तरीके से कोई कमी नहीं आनी चाहिए। हमारा आंदोलन पूर्णतः बगैर किसी हिंसा का होगा। हमारा आंदोलन गांधी जी के तरीके के ऊपर होगा। हमारा आंदोलन लोगों के बीच में जाकर के होगा। लेकिन साथ साथ में हम बजरंग दल और भाजपा के नेताओं को और पुलिस को भी ये कहना चाहते हैं कि हम लोगों को Dalito की इस लड़ाई के अंदर तंग ना किया जाए, नहीं तो हम लोग हर तरीके से हर तरीके से लड़ाई लड़ करके जीतना जानते हैं। हम लोगों को किसी भी किस्म से दबाने की कोशिश नहीं किया जाए। और हमारी लड़ाई आज यहां से शुरू हुई है और इस लड़ाई को हम लोग Dalito के सम्मान में, राजीव गांधी जी के उस कानून के लिए, Dalito के खिलाफ पूरे देश भर में, खास तौर पे भाजपा शासित प्रदेशों में जो अत्याचार हो रहा है, उस लड़ाई के लिए हम लोग जमीन पे जाकर के उतर करके लोगों के बीच में इस लड़ाई को लड़ेंगे और जीतेंगे। आप सब यहाँ पर आए, आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।